हेलो ट्रेडर्स, मैं विद्यासागर, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चलिए देखते हैं कि कल हम कौन से स्टॉक्स में बाइंग और सेलिंग कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आज के दिन हमने आप सभी को फ्री वाले टेलीग्राम चैनल में एचडीएफसी बैंक का 1650 का कॉल दिया था, जो कि आप सभी को 25 के लेवल पर। तो जैसे ही दोस्तों हमारा यहाँ पे लेवल एक्टिवेट होता है, जैसे ही दोस्तों हमारा ट्रेड एक्टिवेट होता है, तो आप देख सकते हैं उसके बाद हमें यहाँ पे 39 तक के टारगेट देखने को मिले। अगर दोस्तों आप हमारे फ्री वाले ग्रुप में ज्वाइन होते तो आपको ईजिली यहाँ पे फाइव टू सिक्स थाउजेंड का प्रॉफिट हो गया होता, वो भी सिंगल लॉट में। तो अभी आप किस चीज़ का वेट करें, जल्दी से जाइए Power of Setups, ये हमारा प्रोफेशनल चैनल है, तो आप जाके इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया जाएगा। तो दोस्तों हमारा पहला स्टॉक वो निकल के आ रहा है सन फार्मा। देखिए आज ये फिर से साइडवेज चला गया, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में बात किया था कि इसने एक रेंज को बनाया हुआ है, तो ये अभी भी इसी रेंज के आसपास ट्रेवल कर रहा है। तो बेटर ये होगा दोस्त, हम, हम दोस्तों हमें इस रेंज के ब्रेकआउट का वेट करना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे ब्रेकआउट का मतलब क्या होता है, मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन होना चाहिए, मार्केट फ्लैट या थोड़ा सा गैप अप ओपन हो जाए, लेकिन अगर इस रेंज के ऊपर गैप अप ओपन होता है तो हमारे लिए ये ट्रेड एक्टिवेट नहीं होगा। तो आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे मार्केट फ्लैट ओपन होगा, जैसे ही इस लेवल के आसपास जाएगा और जैसे ही क्रॉस होता है तो आप यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं एंड आपको इसी कैंडल के आसपास का थोड़ा सा एसएल लेना है। और दोस्तों आप सभी को यहाँ पे एक अच्छे टारगेट का वेट करना है, क्योंकि दोस्तों यह एक लेवल ब्रेकआउट का लेवल है, तो यहाँ से आप सभी को एटलीस्ट वन रेशियो टू तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। मींस आपको दोस्तों यहाँ पे 1090 और दोस्तों आप सभी को यहाँ पे 1100 तक के इसलिए टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा जो नेक्स्ट स्टॉक निकल के आ रहा है दोस्तों, उसका नेम है L T I M. L T I M का क्या है, आज रिजल्ट आने वाला है। देखिए रिजल्ट आएगा ये सबको पता है, लेकिन हम लोग क्या यहाँ पे प्राइस एक्शन को ज़्यादा फॉलो करते हैं। और आप देखेंगे इस लेवल से कहीं ना कहीं यहाँ पे एक अच्छी खासी हमें सेलिंग देखने को मिली एंड उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पे एक अच्छी खासी रिकवरी भी देखने को मिली है। देखिए मार्केट कभी भी ना इस तरह से ट्रैवलिंग नहीं कर सकता है, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं यहाँ पे जो प्रॉफिट बुकिंग आना एक लाजमी है। यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आई, हमारे लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली, क्योंकि दोस्तों देखिए कंटिन्यू बाइंग यहाँ पे आ रही है, तो हमें हम जहाँ पे मान लीजिए हम यहाँ पे बाइंग करते हैं तो I don't know यहाँ से मार्केट कितना ऊपर जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे बायर आया हुआ है और बायर्स ने अपना प्रॉफिट बुक नहीं किया। आज के दिन बायर्स ने अपना प्रॉफिट बुक किया है, तो यहाँ पे एक हमें अच्छा प्लेस देखने को मिल रहा है। तो हमारे लिए देखिए यहाँ, यहाँ पे सबसे अच्छा लेवल क्या हो सकता है, इस स्टॉक को यहाँ पे फ्लैट ओपन होना चाहिए। जब ये इस यहाँ पे जो रेड कैंडल आप सभी को दिख रही है, इस रेड कैंडल के क्रॉस होते ही मींस यहाँ पे इक्यावन पचपन का कुछ लेवल आ रहा है निकल के, जो कि ब्रेकआउट होगा। कब ब्रेकआउट होना चाहिए कि मार्केट को फ्लैट ओपन होना चाहिए। देखिए सबसे पहली बात यहाँ पे समझ लीजिए कि मार्केट को फ्लैट ओपन होना चाहिए और यहाँ पे जैसे ही ब्रेकआउट करता है तो आप सभी को यहाँ पे बिंदास होकर एक एंट्री को बनाना है। यहाँ पे आपकी एंट्री होनी चाहिए और इस पॉइंट पे आपका एसएल होना चाहिए। तो आपको दोस्तों ध्यान देना है, यहाँ पे एटलीस्ट आपको वन टू तक के इजीली टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो आपको यहाँ पे टारगेट का अपने वेट करना है, क्योंकि देखिए एसएल तो आपको पहले पता है कि आपका एसएल क्या है, लेकिन आपको एसएल के अगेंस्ट यहाँ पे वन रेशियो टू का टारगेट जरूर लेके चलना है, क्योंकि कल के दिन आप सभी को यहाँ पे एक अच्छी मोमेंटम देखने को मिल सकती है। क्योंकि देखिए इस स्टॉक में ऑलरेडी यहाँ पे बाइंग थी और बाइंग के बाद एक अच्छी खासी सेलिंग आ गई है और अभी आप देखिए देख, देखेंगे तो ये कंटिन्यू अपसाइड की तरफ जा रहा था। तो यहाँ पे बहुत अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पे देखिए जो बायर आए थे यहाँ पे उन्होंने लगभग यहाँ कहीं पे प्रॉफिट बुकिंग अपनी कर ली होगी। तो अभी क्या है हमारे लिए यहाँ पे फ्रेश बाइंग आएगी एक देखने को मिल सकती है, तो यहाँ से हमें एक, एक अच्छा टारगेट भी जरूर देखने को मिल सकता है। तो, तो दोस्तों नेक्स्ट स्टॉक हमारा निकल कर आता है स्टेट बैंक। 30 मिनट का टाइम फ्रेम यूज किया हुआ है और आप देखेंगे इसने भी दोस्तों जुलाई के स्टार्टिंग में और यहाँ पे दोस्तों इसको लगभग हाफ मंथ हो चुका है और ये इसी रेंज के अंदर में ही ट्रैवलिंग कर रहा था। तो हमने लास्ट टाइम देखा था सनफार्मा भी में भी हमें इसी तरह की रेंज दिख रही थी, जिसमें इसमें तो एटलीस्ट हमें ब्रेकआउट देखने को मिल गया है, लेकिन सनफार्मा में भी हमें इस तरह का ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। तो हमारे लिए देख ले सबसे अच्छी बात क्या है, जो ये रेंज है, जो भी रेंज है ये, इसका वन रेशियो वन एटलीस्ट हमें यहाँ पे टारगेट देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो पाँच सौ चौरासी से लेके पाँच सौ छियानवे, यहाँ पे बारह पॉइंट का लगभग ये रेंज निकल के आ रही है। तो एटलीस्ट हमें यहाँ पे बारह पॉइंट लगभग एटलीस्ट बारह पॉइंट का यहाँ पे हमें टारगेट भी अपसाइड की तरफ देखने को मिल सकता है। तो इसमें हमारे लिए सबसे बाइंग का अच्छा लेवल क्या है कि यहाँ पे ये फ्लैट ओपन होना चाहिए, फ्लैट या फिर नेगेटिव। मान लीजिए ये 600 के आसपास थोड़ा सा नेगेटिव ओपन होता है, तो देखिए क्या होगा जब ये ऊपर की तरफ जाएगा और जैसे ही इसके हाई को ब्रेकआउट करता है तो आप लोग को क्या करना है, यहाँ पे एक एंट्री को बनाना है और आपको इसी पॉइंट के लो पर आपको एसएल लगा लेना है। और आपको दोस्तों यहाँ पे आप तीन से चार रुपए का कुछ स्टॉप लॉस होता है और आपको यहाँ पे लगभग 608 तक के इजीली टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। और दोस्तों सेकंड टारगेट आप सभी को यहाँ पे 612 तक के भी देखने को मिल सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों हमारा अगला स्टॉक निकल के आ रहा है जिसका नेम है एच डी एफ सी बैंक। इसमें भी हमने 30 मिनट का टाइम फ्रेम यूज किया हुआ है। तो आप देखेंगे इसमें एक ऑलरेडी अच्छी खासी सेलिंग आ चुकी है और यहाँ से मार्केट ने आज थोड़ा सा रिकवरी भी दिखाया है, एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है, क्योंकि लास्ट टाइम मार्केट इस रेंज के आसपास से एक सेलिंग आप सभी को देखने को मिली थी। तो मार्केट अभी इस लेवल के आसपास आ गया है। तो सबसे अच्छा हमारे लिए देखिए क्या यहाँ पे लेवल हो सकता है, जरा हम इस चीज को देखते हैं। तो दोस्तों हमारा इसमें भी सेम चीज होनी चाहिए। देखिए इसमें भी हमें क्या है, ये फ्लैट और नेगेटिव ओपन होना चाहिए। मान लीजिए ये यहाँ पे सोलह पचहत्तर के आसपास नेगेटिव ओपन हो जाता है या फिर सोलह अस्सी के आसपास यहाँ पे ये फ्लैट ओपन होता है। तो जैसे ही दोस्तों ये यहाँ पे अपने इस हाई को ब्रेकआउट करता है, मीन्स मान लीजिए सोलह बयासी के लेवल को जैसे ही ब्रेकआउट करता है तो आपको यहाँ पे बिंदास होकर एक बाइंग की पोजीशन को बनाना है और आपको इसी कैंडल का आपको एसएल लेना है। इससे ज्यादा अब आपको एसएल लेने की जरूरत नहीं है। और आपको दोस्तों यहाँ पे फिर से वन रेशियो टू के तक के ईजिली आपको दोस्तों सत्रह सौ तक के ईजिली टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। देखिए दोस्तों, आपको एक चीज़ का और ध्यान देना है, अगर ये यहाँ पे गैप अप ओपन हो जाता है सोलह नब्बे सत्रह सौ के आसपास, तो ये कहीं ना कहीं दोस्तों हमारे लेवल से आउट हो जाएगा। हमें इसमें ट्रेडिंग नहीं करना है, ना हमें इस स्टॉक को फिर दोबारा से वॉच करना है, क्योंकि देखिए यहाँ पे ऑलरेडी बायर्स को पैसा मिला होगा, तो ये चांसेस आर देखिए वेरी हाई, क्योंकि क्या होता है यहाँ पे कुछ बायर्स आए तो इट में भी यहाँ पे गैप अप ओपन होने के बाद ये यहाँ पे कुछ प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हैं। तो इसके चलते दोस्तों हमें इसको अवॉइड करना होगा। अगर वो ये फ्लैट ओपन होता है या थोड़ा सा नेगेटिव, तो हमारे लिए यहाँ पे ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है। तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।